तिथि क्षय वृद्धि। एक तिथि का मान बारह अंश होता है, कम ना अधिक। सूर्योदय के साथ ही तिथि नाम एवं संख्या बदल जाती है। यदि किसी तिथि का अंशादि मान आगामी सूर्योदय काल से पूर्व ही समाप्त हो रहा होता है तो वह तिथि समाप्त होकर आने वाली तिथि प्रारंभ मानी जाएगी और सूर्योदय काल पर जो तिथि वर्तमान है वही तिथि उस दिन आगे रहेगी। यदि तिथि का अंशादि मान आगामी सूर्योदय काल के उपरांत तक चाहे थोड़े ही काल के लिए सही रहता है तो वह तिथि वृद्धि मानी जाएगी। यदि दो सूर्योदय काल के भीतर दो तिथियाँ आ जाती हैं तो दूसरी तिथि का क्षय माना जाएगा और उस क्षय तिथि की क्रम संख्या पंचांग में नहीं लिखते हैं, वह तिथि अंक छोड़ देते हैं। आशय यह है कि सूर्योदय काल तक जिस भी तिथि का अंशादि मान वर्तमान रहता है, चाहे कुछ मिनटों के लिए ही सही, वही तिथि वर्तमान में मानी जाती है। तिथि क्षय वृद्धि का आधार सूर्योदय काल ही है। यहाँ पर यह बताया गया है कि सूर्योदय काल में जो तिथि है वही तिथि पूरे दिन मानी जाती है। यहाँ पर तिथि क्षय यहाँ पर तिथि क्षय और वृद्धि के विषय में ये बताया गया है कि सूर्योदय के समय जो तिथि है वही पूरे दिन तिथि मानी जाती है। तिथि और तारीख। तिथि और तारीख में अंतर है। एक सूर्योदय काल से अगले सूर्योदय काल तक के समय को तिथि कहते हैं। तिथि का मान रेखांश के आधार पर विभिन्न स्थानों पर कुछ मिनट या घंटा घट बढ़ सकता है। तारीख आधी रात से अगली आधी रात तक के समय को कहते हैं। तारीख 24 घंटे की होती है। यह आधी रात 12 बजे से प्रारंभ होकर दूसरे दिन आधी रात 12 बजे समाप्त होती है। यह सब स्थानों पर एक समान 24 घंटे की है। तो ये मित्रों, ये बहुत महत्वपूर्ण बात बताई गई है और कई बार मेरे पास कमेंट भी आते हैं इस विषय में। जैसे किसी का पुत्र मान लीजिए गुरुवार को रात को दो बजे हुआ है, तो वह पूछते हैं कि वो कौन सी वार कौन सा माने या तारीख कौन सी माने। तो हमें यहाँ ये बात विशेष ध्यान देना है कि वार जो है वो सूर्योदय से बदलते हैं, तिथि सूर्योदय से बदलती है, लेकिन जो तारीख है वह रात को बारह बजे ही बदल जाती है। मान लीजिए आपका पुत्र, मान लीजिए आज दो तारीख है और आपका जो पुत्र है आज के आने वाली रात में दो बजे हुआ है, तो वह तीन तारीख को जन्मा माना जाएगा, यानी बारह बजे के बाद हुआ है तो उसका जन्म जो है वो तीन तारीख में माना जाएगा और लिखा जाएगा तीन तारीख को दो बजे। इस तरह से आपको समझना है, जो तारीख है वह रात को बारह बजे बदल जाती है।
प्रारंभ काल। तिथि का आरंभ, बार का आरंभ तथा दिन का आरंभ उस स्थान पर सूर्योदय से होता है। इन बात को हमें ध्यान रखना है। तिथि का आरंभ, बार का आरंभ और दिन का आरंभ ये किससे होता है? सूर्योदय से। यानी जिस स्थान पर आप हैं वहाँ पर तिथि का आरंभ, बार का आरंभ और दिन का आरंभ सूर्योदय से ही होगा। अंग्रेजी तारीख का आरंभ आधी रात से होता है। अंग्रेजी वर्ष जनवरी से प्रारंभ होता है और विक्रम संवत का आरंभ चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से होता है। मास का आरंभ कृष्ण प्रतिपदा से होता है। पक्ष का आरंभ प्रतिपदा से होता है। यानी जो महीना है वो कृष्ण पक्ष से प्रारंभ होगा, पक्ष प्रतिपदा से प्रारंभ होगा और बार का आरंभ रविवार से होता है। दिन का आरंभ सूर्योदय से होता है, रात्रि का आरंभ सूर्यास्त से होता है। करण का आरंभ कृष्ण पक्ष प्रतिपदा में बालव से तथा शुक्ल पक्ष प्रतिपदा में किंस्तुघ्न से होता है। राशियों का आरंभ मेष राशि के शून्य अंश से होता है। नक्षत्रों का आरंभ अश्विनी नक्षत्र के शून्य अंश से होता है। योग का आरंभ विष्कम्भ योग से होता है। उत्तरायण का आरंभ मकर राशि से तथा दक्षिणायन का आरंभ कर्क राशि से होता है। संवत्सर का आरंभ प्रभव से होता है। काल का आरंभ परमाणु या त्रुटि से होता है। युग का आरंभ सतयुग से होता है। मनवंतरों का आरंभ स्वयंभव मनु से होता है। इस्लामी हिजरी सन का आरंभ मुहर्रम से होता है। ऋतुओं का प्रारंभ वसंत से होता है। दिनमान रात्रिमान। सूर्योदय से सूर्यास्त तक का समय दिन तथा सूर्यास्त से अगले सूर्योदय तक का समय रात्रि है। पंचांगों में मुख्य मुख्य स्थानों के दैनिक सूर्योदय एवं सूर्यास्त काल दिए हुए होते हैं। 21 मार्च तथा 22 सितंबर को प्रतिवर्ष दिन रात बराबर होते हैं। 21 जून को सबसे बड़ा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है तथा 23 दिसंबर को सबसे बड़ी रात तथा सबसे छोटा दिन होता है। उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी ध्रुव पर छः छः महीने के दिन और रात होते हैं।